हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई रानी सर्मा किचन आप सभी का स्वागत है मेरे किचन में आज मैं आप सभी के साथ सियर करने जा रहे हूं भटुडे के रेसेपी जो आप सभी को बहुत पसंद आएगी आप भी इस तरह गर जरूर घर में ट्राइ करें और जरूर बताएं क अगर मेरी रेसेपी पसंद आए तो लाइक और सब्स्राइब जरूर करें तो चले फ्रेंड आज हम बनाना सुरूर करते हैं भटुरे की रेसेपी यह देखिए मैने एक बॉल में मैदा ले लिए यह दो कप मैदा है अब हम इसमें वन फोर्टी स्पून बेकिंग पॉडर दालेंगे जोंदल नमक डालेंगे नमक कि उस्याता चिन दालेंगे तब हम इसमें दो चमच देल ढालेंगे रिफाइन होडी है और यह से किस अच्छे तरह मिला लेंगे मैदा को अब हम एकदम सॉप्ट डोड बना लेंगे इसका अब हमें कप में थोड़ा पानी ले लेंगे शीज थोड़ा पानी डाल देंगे हम इसमें अल है Ultra के माश्चनच कर लिए हैं अब इसके ऊपर से हमस्ट तेल दाल देंगे अब हम इसे एक घंटा के लिए से घंटा कर अछी तरह से रख देंगे ताकि मैदर अच्छी तरह से फूल जाए आ तोक कि मला अब हरो हम इस Czech vertically अश्जी तरह से हो गई है अब हम इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे, अब हम हाथ में खुरा तेल लगा लेंगे, अब हम इसमें अलोया काट लेंगे, अब हम दोर को इस तरह करके अच्छा से गोला बना लेंगे, अब हम थोड़ी से मैदा ले ली हैं इसका टोड़ी में, आप चाहे तो पेल से ही बना सकते हैं, अब हम बना से कहसे, तो हम आप जैछिंगे ङला लेंगे, ले तो हम अब को הזया बना से में, मिलेके। कि देखिए हमने सारे भटूरे पेल कर तयार कर लिए हैं कि अब इस तरह डालेंगे भटूरे को कि अब इसे अच्छी तरह से फुला लेंगे कि अब इसे पलट लेंगे कि अब टेखिये एक अच्छी तरह से लाल हुच्छे कि अब हम इसे कि प्लेट किनिकाल लेंगे कि अफिनी अच्छी तरह से फूली ऐ। इसी तरह हम सारे भटूड़े को चान लेंगे एंगे देखिए हमारी भटूरे के रेसिपी बनकर तयार है अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आये तो लाइक करें कमेंट करें और सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ सेयर करें थैंक यू